अगर आप एक ही तरह की ghiya ki sabji खा खा कर बोर हो गए हैं तो एक बार इस तरीके से ghiya ki sabji बनाकर ज़रूर ट्राई करें। इसे लौकी भी कहते हैं। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मेरे पास आधा किलो लौकी है। आप जितनी बनाना चाहें उतनी आप बना सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर एक ही लौकी यूज़ करूँगी, जो कि आधा किलो में दो लौकी थी तो मैं एक ही यूज़ करने वाली हूँ। ये आधा किलो से कम है। लौकी को अच्छी तरह से छीलने के बाद इसको हम धो लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लौकी को धो लिया है। अब मैंने एक थाली ली है, इस पर लिया है मैंने एक ग्रेटर, यानी कि कद्दूकस। इसमें हम घिया को घिसेंगे। तो घिया काफ़ी ज़्यादा लंबी थी, इसलिए मैंने इसे काट कर आधी आधी कर ली है, जिससे कि घिसने में आसानी हो। तो हम यहाँ पर मीडियम वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट करेंगे, ना ज़्यादा बड़े वाले से करेंगे और ना ज़्यादा छोटे वाले से। तो यहाँ पर मैं पूरी घिया को इसी तरह से अच्छी तरह से घिस लूँगी। ये थोड़ी सी कोफ्ते की तरह बनती है और खाने में भी थोड़ी उसी तरह से लगती है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, मीडियम वाले ग्रेटर से ग्रेट करने पे इस तरह का इसमें से निकल रहा है। सारी लौकी को मैंने घिस लिया है और पाँच मिनट हो गए हैं इसे घिसे हुए। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक बारीक कटी हुई प्याज, दो हरी मिर्च काट के डाली है बारीक, आधा छोटी चम्मच नमक डाला है, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब मैं यहाँ पर बेसन डाल रही हूँ। तो बेसन अभी मैंने दो चम्मच डाला है, बाद में ज़रूरत लगेगी तो और डाल लूँगी। तो पहले हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें और बेसन डालेंगे। तो सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब इसमें दो चम्मच बेसन और था, वो भी मैंने सारा डाल दिया। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो पहले घिया को घिसकर इसमें नमक डालकर रख दें पाँच से दस मिनट के लिए, फिर इसे निचोड़कर उसके बाद सारी चीज़ें मिला सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं निचोड़ा। अब मैंने एक प्लेट ली है, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है। पूरी प्लेट पर हम ऑयल को अच्छे से फैला देंगे, जिससे कि हम इसे मिक्सचर डालकर जब पकाएं तो वो चिपके ना और आसानी से बाहर आ जाए। तो जो हमने लौकी का मिक्सचर तैयार करके रखा था उसे हम पूरी प्लेट पर अच्छे से फैला देंगे। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से फैला दिया है। अब मैंने एक पतीले में पानी लिया है आधा गिलास। इसमें हम रखेंगे स्टैंड, जब पानी गर्म हो जाएगा तब। अब जिस प्लेट में हमने मिक्सचर को रखा है उस प्लेट को हम स्टैंड पर रख देंगे और इसे स्टीम होने देंगे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। तब तक हम चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल लिया है। तेल के गर्म हो जाने के बाद इसमें आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। दो मैंने सूखी लाल मिर्च ली है और एक तेज पत्ता लिया है। अब इसमें मैंने एक प्याज ली है जिसको मैंने बारीक काट लिया है। आप चाहें तो प्याज को पीस कर या घिस कर भी ले सकते हैं। प्याज को हम थोड़ा सा कलर चेंज होने तक पका लेंगे। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए। चलिए देख लेते हैं चाकू डालकर कि ये पका है या नहीं। अभी चाकू हल्का सा गीला आ रहा है तो इसे हम पाँच मिनट के लिए और स्टीम कर लेंगे।
और यहाँ पर प्याज का कलर भी जो है वो चेंज हो गया है, पहले से थोड़ा सा ये पिंकिश कलर का हो गया है। अब इसमें लहसुन, हरी मिर्च, अदरक और धनिया का पेस्ट डाल देंगे। ये दो चम्मच के लगभग पेस्ट है, हम सारा डाल देंगे। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे प्याज के साथ पकाते हुए। दो मिनट तक सभी चीज़ों को पका लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर डाला है एक छोटी चम्मच नमक। अब इसमें डालूँगी आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच डालूँगी मैं इसमें धनिया पाउडर। अब डालूँगी मैं इसमें आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हम एक छोटी चम्मच। सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पका लेंगे। कम से कम दो से तीन मिनट तक हमें मसालों को पकाना है। यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि मसाले जले नहीं। जिस कटोरी में अदरक, लहसुन, धनिया और हरी मिर्च का पेस्ट था उसी कटोरी से मैंने इसमें पानी डाला है। कम से कम इसमें आधा कटोरी जितना पानी डालेंगे और फिर इसे मिक्स करके हम ढककर पकाने के लिए रख देंगे। दो मिनट के लिए सभी चीज़ों को ढककर पकाएँगे। दो मिनट के बाद ढक्कन को हटाएँ और देखें मसाले पके हैं या नहीं। आप देख सकते हैं साइड में तेल आ गया है, यानी कि मसालों ने तेल को छोड़ना शुरू कर दिया है, मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें डाल देंगे हम पानी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उससे थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डालें, क्योंकि जो हमने लौकी का मिक्सचर तैयार करके रखा है वो पानी सोखेगा, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालें। तो यहाँ मुझे जितनी ग्रेवी चाहिए उससे मैंने आधा ग्लास पानी एक्स्ट्रा डाला है। इसको मिक्स कर लेंगे और फिर से इसे ढककर पकाएँगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। पाँच मिनट और पका लेने के बाद मैंने इस मिक्सचर को बाहर निकाल दिया था। अब ये ठंडा हो गया है तो अब मैं इसके पीसेस कट कर लूँगी, उसके बाद हम ग्रेवी में डालेंगे। जितने बड़े आपको पीसेस चाहिए उसके हिसाब से आप काट लें। तो यहाँ पर मैंने ना ज़्यादा बड़े और ना ज़्यादा छोटे पीसेस करे हैं। आप देख सकते हैं मैंने मीडियम साइज़ के पीस रखे हैं और ये बहुत ही आसानी से निकल भी जाते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, एक बार चाकू से इस तरह से किनारे छुड़ा लीजिए जिससे कि निकालने में आसानी रहे। और देखिए कितने आराम से ये निकल जा रहे हैं। तो इसी तरह से हमें सारे पीसेस निकाल लेने हैं। पाँच मिनट हो गए हैं पकते हुए, ग्रेवी को चेक कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं अच्छी तरह से ग्रेवी में उबाल आ गया है। तो ये जो सारे पीसेस हैं हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरह से एक बार सब्जी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने सारे पीसेस को ग्रेवी में डाल दिया है और हमें इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, सिर्फ इतना करें कि ग्रेवी में अच्छे से पीसेस जो हैं वो डूब जाएं। फिर से इसे ढककर कम से कम दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। तीन मिनट हो गए हैं पकते हुए, अब ढक्कन को हटा लेंगे और देखिए ये सब्जी पहले से गाढ़ी हो गई है। अब इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। एक बार मिक्स कर लेंगे सब्जी को और ये देखिए हमारी सब्जी जो है बनकर बिल्कुल तैयार है। अब गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए सब्जी जो है वो बन गई है। तो यहाँ पर मैंने सब्जी को सर्व कर दिया है। अब आप इसे रोटी, पराठे, पूरी, चावल किसी के साथ भी खाएं, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक ज़रूर करना और सभी के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.